स्काईलार्क पशु आहार, संपूर्ण पोषण दूध की बहार। स्काईलार्क का वादा, सेहत और लाभ सबसे ज्यादा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।
साथियों नमस्कार। आज हमारे एक सब्सक्राइबर भाई ने पूछा है कि सर मेरी भैंस पहली बार ब्याई हुई है और जहर भी ठीक डाल दी थी, लेकिन एक दो घंटे बाद वो बहुत ज़्यादा जोर करने लग गई। डॉक्टर ने कैल्शियम वगैरह लगाया, ड्रिप लगाई तो वो कुछ ठीक हुई, आराम आया। अब कभी-कभी गोबर के रास्ते में जोर मारती है। बीस दिन हो गए हैं, दूध बिल्कुल भी नहीं निकल पा रहा है, तो कोई रास्ता बताएं ताकि दूध को बढ़ाया जा सके। देखिए, अगर आपकी हिस्ट्री देखें तो इसमें कैल्शियम की बोतल तो चढ़वा ली आपने, अच्छी बात है, लेकिन कई बार जो है वो एनर्जी की कमी हो जाती है और वो एनर्जी की कमी कोई ना कोई हमें एनर्जी बूस्टर देना पड़ता है। तो पहला काम, एनर्जी बूस्टर बहुत से आते हैं मार्केट में, जैसे इंडिया में एनाबोलाइट, ग्लूका बूस्ट, हिम शक्ति, कई नामों से मिलते हैं। आपके वहाँ कौन से नाम से मिलते हैं वो देख लेना, क्योंकि ये भाई कहीं बाहर से हैं, फॉरेन से हैं। इसके अलावा अगर आप उसकी डिवॉर्मिंग करवा दें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बीस दिन हो गए हैं तो बीस दिन हो गए तो आप डिवॉर्मिंग करवा दें। और डिवॉर्मिंग के लिए आप जो दवा काम में लेंगे वो भी अच्छी काम में लेना, जैसे या तो क्लोसेंटल साल्ट वाली दवा काम में ले लें, या ऑक्सीक्लोजोनाइड वाली दवा काम में ले लें, या रेपोक्सनेमाइड वाली दवा काम में ले लें। कोई सी भी अच्छी दवा डिवॉर्मिंग के लिए यूज़ कर लें। भूखे पेट सुबह सुबह दें। उसके बाद आप लीवर टॉनिक और डाइजेस्टिव टॉनिक, लीवर टॉनिक में जैसे हिमालय का लिव फिफ्टी टू आता है, ब्रोटोन आता है विरबेक का, कई कंपनियां हैं जो लीवर टॉनिक बनाती है। आपके वहाँ कौन सा लीवर टॉनिक मिलता है वो लीवर टॉनिक देते रहना पचास पचास एम एल सुबह शाम। और साथ में डाइजेस्टिव पाउडर जैसे एस बी स्ट्रॉन्ग हो गया, रुचा मैक्स हो गया, ऐसा कुछ दें। और आप, मुझे उम्मीद है इतने जब तकलीफ हुई है तो लिक्विड कैल्शियम और विटामिन वो तो देते ही होंगे, लेकिन ये तीनों चीज़ें अगर आप ऐड करते हैं तो श्योरली दूध बढ़ जाएगा। इसके अलावा उसे संतुलित आहार दें। संतुलित आहार में आप समझते ही हैं, खली भी देना है, चोकर भी मिलाना है, अनाज भी मिलाना है, इसके अलावा हरा चारा और सूखा चारा भी मिलाना है, इसके अलावा उसको नमक भी देना है। ये सब चीज़ें अगर आप देते हैं तो आपकी गाय, गाय है या भैंस है, आपकी भैंस बिल्कुल ठीक हो जाएगी।